नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
ओबीसी आरक्षण और 1932 की लड़ाई अब दिल्ली में, cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand विधानसभा से 1932 खतियान आधारित स्थानीयता और ओबीसी आरक्षण संबंधी बिल पास के बाद सदन से निकलते हुए विक्ट्री साइन दिखाई। उन्होंने पत्रकारों से कहा, आज का दिन ऐतिहासिक है। सीएम ने केंद्र सरकार पर केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग करने का आरोप लगाते हुए कहा है कि विपक्ष द्वारा एन केन प्रकारेण सरकार गिराने का और विधायकों के खरीद फरोख्त करने का प्रयास किया जाता रहा है, लेकिन यह सरकार मजबूती के साथ काम करती रहेगी। सीएम ने कहा है कि सदन में हमें बावन की संख्या में समर्थन किया गया, पर अगली बार हम पचहत्तर की संख्या में रहेंगे। सीएम ने कहा है कि दोनों बिल को नौवीं अनुसूची में भेजा गया है, जिस पर केंद्र सरकार को फैसला लेना है। नौवीं अनुसूची में शामिल करने का प्रस्ताव कई भाजपा शासित राज्यों ने भी भेजा है। देसी शराब नीति बदलने का प्रस्ताव। देसी शराब निर्माण, बोतल बंद व भंडारण नियमावली 2022 में बदलाव करते हुए Jharkhand सरकार ने तीन रंगों के बदले सफ़ेद रंग की बोतल में ही देसी शराब की बिक्री का प्रस्ताव तैयार कर सहमति के लिए राजस्व परिषद को भेजा है। इस प्रस्ताव पर विचार करने के बाद पार्षद ने छह महीने के अंदर ही नियमावली में बदलाव का कारण जानना चाहा। पार्षद ने अपने सुझाव और मुख्यमंत्री के निर्देश के बावजूद उत्पाद विभाग द्वारा स्टेक होल्डर की राय लिए बिना नियमावली लागू करने को गंभीरता से लिया है। साथ ही इस मामले में राज्य सरकार के सलाहकार की योग्यता पर सवाल उठाए हैं। बता दें, पार्षद ने समीक्षा के बाद अपनी रिपोर्ट में कहा है कि नई उत्पाद नीति बनने के लिए Chhattisgarh state marketing corporation limited को सलाहकार नियुक्त किया था। सलाहकार और उत्पाद विभाग के आंतरिक विचार विमर्श के बाद एक मई 2022 से राज्य में नई नीति लागू की गई है। Jharkhand की हवा खराब, रेड जोन में पहुंचा। Jharkhand में आबो हवा काफ़ी खराब है। एक अध्ययन के मुताबिक 2023 में एयरसोल प्रदूषण में करीब पाँच फीसदी की बढ़ोतरी की उम्मीद है। एयरसोल प्रदूषण मामले को लेकर Jharkhand में अत्यधिक असुरक्षित रेड जोन में बना रहेगा। बड़ी वजह पावर प्लांट से होने वाला उत्सर्जन व गाड़ियों से होने वाला प्रदूषण है। करीब तेरह गीगावाट प्रदूषण सिर्फ गाड़ियों के कारण है। वहीं थर्मल पावर प्लांट के कारण उनचास फीसदी प्रदूषण है, जो पहले इकतालीस फीसदी था। इसके अलावा सॉलिड फ्यूल और वेस्ट बर्निंग से भी पंद्रह फीसदी प्रदूषण रहा है। राज्य में बढ़ते एरोसोल प्रदूषण से निपटने के लिए ताप विद्युत संयंत्रों के उत्सर्जन में कमी की अनुशंसा की गई। Jharkhand में ठोस ईंधन का उपयोग दूसरे सबसे बड़ा स्रोत है। हालांकि अध्ययन में पाया गया है कि इसका योगदान 2005 से 2009 व 2015 से 19 के बीच 18 प्रतिशत से घटकर 15 प्रतिशत भी हो गई है।
अर्जुन मुंडा ने मंत्री अखिल गिरी पर की तीखी टिप्पणी। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार में मंत्री अखिल गिरी विवादों में घिर गए हैं। उन्होंने एक सभा को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पर बेहद आपत्तिजनक टिप्पणी की है। उनके इस बयान की हर तरफ आलोचना हो रही है। उनके बयान के बाद केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि टीएमसी नेता का बयान निंदनीय है। अर्जुन मुंडा ने कहा है कि अखिल गिरी आदिवासी राष्ट्रपति को पचा नहीं पा रहे हैं, इसलिए उनका अपमान कर रहे हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पर अभद्र टिप्पणी घोर निंदनीय है। अर्जुन मुंडा ने पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी से मांग की है कि उन्हें तुरंत अपने मंत्रिमंडल से बर्खास्त करें। उन्होंने कहा है कि उन्हें इस तरह की बयानबाजी के लिए देश के सामने माफी मांगनी चाहिए। राष्ट्रपति के आगमन को लेकर डीएसपी रैंक के 40 अफसरों की तैनाती। राष्ट्रपति के आगमन को लेकर सुरक्षा के दृष्टिकोण से डीएसपी रैंक के 40 अफसरों की तैनाती शनिवार से होगी। इनमें 25 की तैनाती Ranchi जिला में और 15 की खूंटी जिला में की गई है। यह तैनाती 15 नवंबर तक कार्यक्रम समाप्ति तक के लिए की गई है। डीएसपी रैंक के जिन अफसरों की तैनाती Ranchi जिला में की गई है, उनमें जैप जीरो दो से मनोज कुमार महतो, जैप सात से राजकुमार महतो शामिल हैं। brp crp के मानदेय में दस हजार तक बढ़ोतरी की अनुशंसा। पारा शिक्षकों के बाद अब राज्य में brp सीआरपी के लिए भी सेवा शर्त नियमावली बनाई जाएगी। नियमावली बनाने के लिए गठित कमेटी ने शुक्रवार को बैठक कर नियमावली के प्रस्ताव पर विचार किया। बताया गया है कि सेवा शर्त नियमावली में brp सीआरपी के मानदेय में दस हजार तक की बढ़ोतरी समेत अन्य सुविधाएं देने का प्रावधान किया जा सकता है। वर्तमान में बीआरपी को पंद्रह हज़ार पाँच सौ व सीआरपी को सोलह हज़ार पाँच सौ मानदेय मिलता है। इसके अलावा बीआरपी को एक हज़ार व सीआरपी को बारह सौ रुपया यात्रा भत्ता भी दिया जाता है। राज्य में लगभग तीन हज़ार brp सीआरपी कार्यरत हैं। बाबूलाल ने कहा, मुख्यमंत्री को समझ आ गया कि जेल में उनकी जगह। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राज्य की जनता को गुमराह कर रहे हैं। ऐसी बातें कही जो व्यवहारिक नहीं है। ऐसा लगा कि वह विदाई भाषण दे रहे थे। मुख्यमंत्री खुद मान रहे हैं कि उनकी जगह जेल में है। उन्हें पता है कि इस तरह लूटने वालों की जगह जेल में होती है। श्री मरांडी ने कहा है कि राज्य में एक परिवार बालू, कोयला और जमीन लूटने में लगा है। बिचौलिए सरकार चला रहे हैं। उन्होंने कहा है कि भाजपा राज्य के लोगों की भावना के साथ है। हमने हमेशा हितों की चिंता की है। वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे से निन्यानवे में केंद्र में सरकार बनी तो भाजपा ने अलग राज्य दिया। हम स्थानीय नीति और ओबीसी को उनतीस प्रतिशत आरक्षण पहले दे चुके थे। ये कोई नई बात नहीं कर रहे हैं। पलामू बाल गृह संचालक को चकमा देकर तीन बच्चे फरार। पलामू के प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर के कांडू मोहल्ला स्थित बाल गृह से संचालक को चकमा देकर तीन बच्चे फरार हो गए। घटना ग्यारह नवंबर की शाम की है। इसे लेकर बाल गृह के अधीक्षक ने शहर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है।
बता दें, मेदिनीनगर के कांदू मोहल्ला में वात्सल्य धाम नाम से एक बाल गृह का संचालन होता है। स्वयंसेवी संस्था द्वारा इसका प्रबंधन किया जाता है। इस बाल गृह में वैसे बच्चों को रखा जाता है जो अनाथ हैं या जिनके अभिभावक बच्चों का परवरिश नहीं कर पाते। जिला बाल संरक्षण समिति इनकी मॉनिटरिंग करती है। रिम्स के डॉक्टर ने मूक बधिर बच्ची व मां को निकाला बाहर। रिम्स के डॉक्टरों द्वारा मरीज का इलाज नहीं करने का मामला सामने आया है। शिशु रोग विभाग में भर्ती एक मूक बधिर बच्ची 12 वर्षीय बच्चे की मां ने डॉक्टरों पर आरोप लगाया है कि जब उसके पास पैसा खत्म हो गया तो कहा गया कि वे अपनी बच्चे को वापस ले जाए। बच्ची की मां ने बताया कि बच्ची को डॉक्टर ए के वर्मा के यूनिट में भर्ती कराया गया था, जहां बच्चे को तेज बुखार था। उसे धनबाद पीएमसीएच से गुरुवार को रिम्स रेफर किया गया था। राष्ट्रपति के दौरे को लेकर सुरक्षा व्यवस्था में जुटी सरकार। Jharkhand सरकार ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के 14-15 नवंबर को राज्य दौरे के लिए भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों को नोडल पदाधिकारी नियुक्त किया है। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा सचिव राहुल पुरवार बिरसा कॉलेज मैदान, खूंटी पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के सचिव मनीष रंजन खूंटी की उलिहातू और जल संसाधन विभाग के सचिव प्रशांत कुमार मोराबादी Ranchi में होने वाले कार्यक्रम के लिए नोडल पदाधिकारी बनाए गए हैं। बता दें, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू बिरसा कॉलेज मैदान खूंटी में महिला सम्मेलन को संबोधित करेंगी। उनका महिला स्वयं सहायता समूह से बातचीत का भी कार्यक्रम है। उलिहातू खूंटी में भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर पुष्पांजलि करेंगी। राष्ट्रपति मोराबादी Ranchi में होने वाले Jharkhand स्थापना दिवस समारोह में बतौर मुख्य अतिथि भी शामिल होंगी। Jharkhand नगर निकाय चुनाव में इस वर्ष छह सौ सत्तावन उम्मीदवार नहीं लड़ पाएंगे चुनाव। वर्ष 2022 से 18 में हुए Jharkhand नगर निकाय चुनाव में चुनाव लड़ने वाले छह सौ सत्तावन उम्मीदवार इस बार निकाय चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। इन उम्मीदवारों ने निर्धारित अवधि में चुनाव खर्च की जानकारी राज्य निर्वाचन आयोग को नहीं दी थी, जबकि चुनाव के बाद खर्च का ब्यौरा देना अनिवार्य था। बता दें, राज्य निर्वाचन आयोग ने इन सभी उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। चुनाव खर्च की जानकारी नहीं देने वाले सबसे अधिक छियानवे उम्मीदवार गिरिडीह नगर निगम के हैं। वहीं जामताड़ा के महज एक उम्मीदवार ने चुनाव खर्च का ब्यौरा आयोग को नहीं दिया था। सरकारी स्कूलों में अधिकारी खुद जाकर देखेंगे पढ़ाई। राज्य के सरकारी स्कूलों में शिक्षा का स्तर सुधारने की दिशा में विभाग ने नई पहल की है। अब इसके लिए धनबाद समेत Jharkhand के सभी जिलों के सरकारी स्कूलों में विभाग के अधिकारी खुद जाकर यह देखेंगे कि मास्टर साहब पढ़ा रहे हैं तो उसका कोई लाभ भी हो रहा है या नहीं। रिपोर्ट में यह बताना होगा कि शिक्षकों की आवाज़ स्पष्ट है या नहीं, क्या उनकी आवाज़ सभी बच्चों को स्पष्ट सुनाई पड़ रही है, क्या शिक्षक कक्षा में चुप रहने और झिझकने वाले बच्चों तक पहुंच बनाने का प्रयास कर रहे हैं या नहीं। स्कूलों में इन सभी बिंदुओं पर निरीक्षण होगा।
अधिकारी स्कूलों में घंटी बजती है या नहीं, शिक्षक पाठ्य योजना के अनुसार बच्चों को पढ़ाते हैं या नहीं, यह भी देखेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.